So guys, welcome back to your own channel Books Reviewer. So in this video we'll be discussing about nitric acid. अगर आपने अभी तक HCl का वीडियो नहीं देखा है तो उसकी भी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, आप वो भी देख लेना, वो भी आपको काफ़ी हेल्पफुल लगेगा। HCl के बाद वैसे मैं NH3 का वीडियो अपलोड करने वाला था, लेकिन मैं अभी nitric एसिड का इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि HCl की प्रॉपर्टीज़ और nitric एसिड की प्रॉपर्टी बहुत सेम है, तो आपको nitric एसिड समझने में काफ़ी आसानी होगी। ये मेरे क्लास टेंथ के नोट्स है जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, तो इसी से आज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो nitric एसिड को हम लोग एक्वा फोर्टिस भी कहते हैं। इसकी लैब प्रिपरेशन के बारे में बात करें तो सिंपली हम लोग NaNO3 को H2SO4 के साथ रिएक्ट कराते हैं लेस देन 200 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे, और हमें HNO3 और NaHSO4 मिल जाता है। इसको ऐसे याद रख सकते हो कि जितने भी वोलेटाइल एसिड होते हैं उनकी प्रिपरेशन के लिए हम लोग लेस वोलेटाइल एसिड को यूज़ करते हैं। HNO3 में हमें NO3 नाइट्रेट चाहिए, इसलिए हम लोग मेटलिक नाइट्रेट का यूज़ करते हैं। तो इसलिए कोई भी मेटलिक नाइट्रेट, आप मैग्नीशियम नाइट्रेट ले लो, कैल्शियम नाइट्रेट ले लो, यहाँ पे हम ज़्यादातर सोडियम नाइट्रेट और पोटेशियम नाइट्रेट का यूज़ करते हैं लैब में। तो हम लोग जब भी इनको रिएक्ट कराते हैं H2SO4 के साथ less than 200 degree temperature पे, तो हमें N H N O three और N A H S O four मिलता है। अब बात आती है कि हम लोग H2SO4 का ही क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि जो HNO3 बनता है वो गैसियस फॉर्म में बनता है और वो वोलेटाइल होता है, तो उसके वेपर्स बनते हैं। तो अगर हम लोग H2SO4 का यूज़ करेंगे तो वो नॉन वोलेटाइल है, तो वो एस्केप नहीं करेगा वेपर्स जो HNO3 के बने उसके साथ। क्योंकि अगर हम लोग HCl use कर लेते और वो एक वॉलेटाइल एसिड है, HCl एक वॉलेटाइल एसिड है, तो उसके जो वेपर्स होते हैं वो HNO3 के वेपर्स के साथ एस्केप आउट हो जाते। तो इसी वजह से हम लोग H2SO4 use करते हैं क्योंकि ये नॉन वोलेटाइल है। इसके बाद बात आती है कि हम लोग लेस देन 200 डिग्री टेम्परेचर क्यों रखते हैं, क्योंकि अगर हम लोग 200 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर रखेंगे तो Na2SO4 बन जाएगा, यानी सोडियम सल्फेट बन जाएगा, जो कि हार्ड क्रस्ट होता है और ये चिपक जाता है वेसल की सरफेस के साथ, जिससे जो वेसल है उसको भी ये ख़राब कर देगा पूरी तरीके से। और ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे जो HNO3 होता है वो डीकम्पोज हो जाता है, जो कि डिफीट कर देगा पर्पस ऑफ रिएक्शन। हमें HNO3 बनाना है और वो डीकम्पोज हो जाएगा तो फिर फ़ायदा नहीं रहेगा। तो इसलिए हम लोग लेस देन 200 डिग्री टेम्परेचर का यूज़ करते हैं। और वेस्टेज ऑफ फ्यूल तो होती है, अगर लेस देन से काम हो रहा है तो क्यों ज़्यादा जाना। और ग्लास अपैरेटस ज़्यादा हीटिंग की वजह से टूट भी सकता है, क्योंकि जो ग्लास होता है वो ज़्यादा हीट करने से टूट जाता है। उसके बाद बात आती है colour of HNO3 की। जब हम लोग लैब में HNO3 को प्रिपेयर करते हैं तो उसका कलर येलो होता है, लेकिन असलियत में तो कलरलेस होना चाहिए, तो उसका येलो कलर क्यों लैब में आता है? क्वेश्चन ऐसे एग्जाम में बहुत आता है कि लैब प्रिपरेशन के समय HNO3 का कलर येलो क्यों होता है, जबकि असलियत में उसका कलर कलरलेस है। तो इसलिए होता है क्योंकि जब लैब में हम लोग उसको प्रिपेयर करते हैं लेस देन 200 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे, तब भी वो डिकम्पोज हो जाता है और डिकम्पोज होकर वो NO2 plus H2O plus O2 बनाता है। जो NO2 nitrogen dioxide gas बनी, ये जो पूरा सोल्यूशन है उसमें डिजॉल्व हो जाती है और सोल्यूशन को एक येलो कलर प्रोवाइड करती है। इसी वजह से जब HNO3 का हम लोग लैब में प्रिपरेशन करते हैं तो येलोइश कलर रहता है। HNO3 decompose हुआ NO2, H2 और O2 में, और NO2 डिसॉल्व हो जाता है सोल्यूशन में, जिसकी वजह से येलो कलर देखने को मिलता है हमें सोल्यूशन में।
इसके बाद एक क्वेश्चन बहुत आता है कि हम लोग ग्लास अपैरेटस का ही क्यों यूज़ करते हैं एच एन ओ थ्री की प्रिपरेशन में। तो मेनली इसका यही रीज़न है कि एच एन ओ थ्री काफ़ी कोरोसिव होता है, तो अगर हम लोग प्लास्टिक का यूज़ करेंगे या फिर कोई भी और मटेरियल का यूज़ करेंगे तो उसको वो जला देगा, बहुत कोरोसिव होता है, बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है ये। तो it is very corrosive and strong oxidising agent, इसी वजह से हम लोग ग्लास अपैरेटस का यूज़ करते हैं। इसके बाद बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ के बारे में। तो जब 98% कंसंट्रेशन वाला एसिड बनता है, कि एक लिक्विड है हमारे पास जिसके अंदर 98% एच एन ओ थ्री है, तो हम लोग उसको प्योर कहते हैं और वो उसका जो कलर होता है वो कलरलेस होता है। और जब 68% कंसंट्रेशन होती है तो उसका कलर येलोइश होता है और वही लैब में बनता है। यानी अगर आपसे पूछे कि what is the concentration of nitric acid while preparing in lab, तो आप कहोगे 68% और उसका कलर येलो। क्यों येलो होता है वो भी मैंने आपको बताया। वाटर मिसेसिबल होता है। थर्ड, ये वेरी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और कोरोसिव नेचर का होता है। फोर्थ, ये लिटमस पेपर को ब्लू से रेड कर देता है। जितने ही एसिड आप देखोगे, अभी आप एच सी एल पढ़ के आए हो, अभी आप H two S O four पढ़ोगे, तो जितने ही एसिड रहते हैं वो ब्लू से रेड कर देते हैं लिटमस सोल्यूशन को, और मिथाइल ऑरेंज को ऑरेंज से पिंक कर देते हैं, और फिनोप्थिलीन को कलरलेस ही रहने देते हैं। इसकी काफ़ी सफोकेटिंग स्मेल रहती है, बहुत ज़्यादा सफोकेटिंग स्मेल रहती है। कभी आप लैब में जाओगे तो आप उसको स्मेल करके देखना। सिक्स, इसका सो टेस्ट, काफ़ी ज़्यादा सो टेस्ट रहता है। सेवेंथ, 68% कंसंट्रेशन पे इसका बॉइलिंग पॉइंट 121 डिग्री हो जाता है। तो अगर आपसे कोई पूछे what is the boiling point of nitric acid by of 68% concentration, तो आप कहोगे 121 डिग्री सेल्सियस। इसके बाद बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ के बारे में, केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में। काफ़ी बच्चे इसके रिएक्शन से डर जाते हैं, बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। जैसे मैं बता रहा हूँ इस तरीके से याद रखना, जब भी कोई भी एसिड बेस के साथ रिएक्ट करेगा सॉल्ट प्लस वाटर बनाएगा। बस इसको दिमाग में डाल लो, जब भी कोई एसिड सॉल्ट के साथ, जब भी कोई एसिड बेस के साथ रिएक्ट करेगा सॉल्ट एंड वाटर बनाएगा। कोई भी एसिड हो, जैसे यहाँ पे एच एन ओ थ्री का reaction C A O H whole twice से करा रहे हैं तो सॉल्ट बनेगा। सबसे पहले सॉल्ट बन जाएगा, सी ए एन ओ थ्री का सॉल्ट और एच टू ओ बन गया। एच एन ओ थ्री को जेड एन ओ के, जेड एन ओ के साथ रिएक्ट करा रहे हैं, जेड एन ओ थ्री और एच टू ओ बन गया। एन ए एन ओ थ्री को रिएक्ट कराएंगे, एच बन जाएगा सॉल्ट और हमारा वाटर बन जाएगा। तो याद रखना, acid plus base is equal to salt plus water. हमेशा हर एसिड में यही होगा, जब भी कोई एसिड बेस के साथ रिएक्ट कराएगा salt plus water. Metal carbonates, जब भी कोई एसिड मेटल कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करेगा salt plus water plus C O two, salt plus water plus C O two, इस चीज़ को याद रखो, अच्छी तरीके से हो जाएगा। जैसे N A two C O three का मेटल कार्बोनेट लेंगे और एसिड ले लेंगे एच एन ओ थ्री का, तो एक सॉल्ट बनेगा। सॉल्ट सबसे पहले बन गया एन ए एन ओ थ्री और एच टू ओ बनेगा, सी ओ टू बनेगा। आपको सॉल्ट बनाना आना चाहिए, सॉल्ट कैसे बनेगा ये ध्यान रखना है। N A N O three, salt हमेशा इस तरीके के बनते हैं कि एक एन ए और एक एन ओ थ्री, एक इसका उठाओगे एक इसका उठाओगे, सॉल्ट बन जाएगा। आपको खुद ही समझ में आ जाएगा सॉल्ट। अगर आप सोच रहे हो कि यहाँ से एच और बन जाए सी ओ थ्री कर देंगे तो एच टू सी ओ थ्री बन जाएगा, लेकिन वो तो कार्बनिक एसिड हो गया ना, तो वो तो एसिड बन गया, हमें सॉल्ट बनाना है, तो यहाँ पे सॉल्ट सिर्फ एक ही बन सकता है, एन ए एन ओ थ्री। अब आपके मन में सवाल आएगा सॉल्ट एक ही क्यों बन सकता है, क्योंकि जो एच एन ओ थ्री है वो मोनोबेसिक है, ठीक है, वो मोनोबेसिक है, इसी वजह से उसका सॉल्ट सिर्फ एक ही बन सकता है। इसके बाद बात करते हैं रिएक्शन विद सल्फाइट्स के बारे में। याद रखना I T E S, तो जब भी कोई acid I T E S sulphites के साथ रिएक्ट करेगा salt plus water plus S O two बनाएगा। कोई भी एसिड ले लो, salt plus water plus S O two बनाएगा।
ठीक है, तो ये तो बेसिक सी केमिकल प्रॉपर्टीज थी, एग्जाम में बहुत आती हैं तो वो मैंने आपको बता दी। अब बात करते हैं एच एन ओ थ्री का ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसकी कुछ हम लोग केमिकल इक्वेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ये काम करता है कि वो कोई भी सब्सटेंस में ऑक्सीजन को जोड़ देता है। जैसे मैं कार्बन को एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट कराऊंगा तो C O two plus H two O plus N O two बन जाएगा। स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के आपके जो रिएक्शंस हैं सिर्फ आपके कोर्स में दो ही हैं, तो आप अच्छी तरीके से इन रिएक्शंस को याद रख लेना। सल्फर की तो बहुत बार एग्जाम में आती है, और सल्फर का तो ये जो एच टू एस ओ फोर बनता है ये तो इसके लेबोरेटरी प्रिपरेशन के लिए भी काम आती है। एच टू एस ओ फोर का जो लेबोरेटरी प्रिपरेशन होता है, तो सेकंड वाली इक्वेशन बहुत काम की है। फर्स्ट वाली इक्वेशन में होता क्या है, चलो समझते हैं। जब सी को एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट कराते हैं तो असलियत में बनता है H two C O three, carbonic acid और एन ओ टू गैस बनती है। लेकिन जो H two C O three होता है वो स्टेबल नहीं होता, वो हीट इतनी प्रोवाइड होती है उससे टूट जाता है, स्टेबल नहीं होता, जिसकी वजह से सी ओ टू और एच टू ओ में टूट जाता है और रिएक्शन हमें देखने को मिलता है C O two plus H two O plus N O two का। ऐसे ही अगर आप सल्फर में देखो, सल्फर को आपने एच एन ओ थ्री में रिएक्ट कराया, सबसे पहले एसिड बन गया एच टू एस ओ फोर, लेकिन H two S O four टूटा नहीं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्टेबल रहता है, तो H two S O four plus N O two plus H two O बन जाता है। ये चीज़ आपको याद रखनी है कि जब भी आप इसको रिएक्ट कराओगे सल्फर और एच एन ओ थ्री को, तो H two S O four, N O two और एच टू ओ बनेगा। अमोनिया में हमेशा एन टू गैस निकलती है और एच एन ओ थ्री में हमेशा एन ओ टू गैस निकलती है। ज़्यादातर हर रिएक्शन में आपको एन ओ टू गैस देखने को मिलेगी। तो याद रखना, जब भी आप कार्बन को एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट कराओगे, सबसे पहले S C O two, N O two, H two O, और जब सल्फर को रिएक्ट कराओगे तो H two S O four plus N O two plus H two O देखने को मिलेगा। इसके बाद बात करते हैं मेटल्स के बारे में। बहुत आसान है, इसमें भी आप सिर्फ एक चीज़ याद रखना जो मैं बता रहा हूँ, जब भी कोई भी मेटल एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट करेगा, अगर H N O three dilute है तो salt plus water plus N O बनेगा। जब H N O three dilute है तो salt plus water plus N O बनेगा, और जब H N O three concentrated हो जाएगा तो salt plus water plus N O two बनेगा। कैसे याद रखोगे? डिल्यूट, डिल्यूट यानी इसकी कंसंट्रेशन कम है तो एन ओ टू बना ही नहीं पाएगा, इसलिए एन ओ बनेगा। और अगर कंसंट्रेशन ज़्यादा है यानी एच एन ओ थ्री ज़्यादा है इसलिए एन ओ टू बनेगा। ये जो एन ओ है इसको हम लोग Nitric ऑक्साइड कहते हैं। एग्जाम में बहुत आता है कि when copper react with H N O three, dilute H N O three, name the gas released, तो आप कहोगे N O, nitric oxide gas is released. बहुत बार आता है क्वेश्चन, ठीक है। अगर आप एच एन ओ थ्री को डिकम्पोज करोगे, अगर कंसंट्रेटेड है तो एन ओ टू, अगर डिल्यूट है तो एन ओ बनता है। एक चीज याद रखना, और एसिड्स की तरह एच एन ओ थ्री कभी हाइड्रोजन नहीं देता रिएक्ट करने पे। जब भी एच एन ओ थ्री कोई भी मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो वो कभी भी हाइड्रोजन नहीं देता, सिर्फ दो मेटल के अलावा, मैग्नीशियम और मैंगनीज। एग्जाम में ये भी पूछता है कि क्यों नहीं देता हाइड्रोजन, और एसिड्स तो देते हैं और ये एसिडिक प्रॉपर्टी भी शो करता है, तो क्यों नहीं हाइड्रोजन देता? हाइड्रोजन देता है लेकिन वो उसको ऑक्सीडाइज करके एच टू ओ बना लेता है। तो इसी वजह से oxidising agent H, H N O three strong oxidising agent है, जिसकी वजह से वो हाइड्रोजन नहीं देता। सिर्फ दो ऐसे मेटल है, मैग्नीशियम और मैंगनीज, जो कि हाइड्रोजन दे देते हैं एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट करने पे, लेकिन तब भी एच एन ओ थ्री को बहुत डिल्यूट होना चाहिए, एक से दो परसेंट कंसंट्रेशन में होना चाहिए। यानी अगर मैं एक लिक्विड लूँ, उसमें मैं कहूँगा सिर्फ इसमें एक से दो परसेंट Nitric एसिड है, बाकी सब पानी है, तो वो होगा, तभी वो हाइड्रोजन देगा। तो इसका भी बहुत तरीका आसान है। जब भी आप Mg को HNO3 के साथ रिएक्ट कराओगे, salt plus hydrogen, salt plus hydrogen, salt plus hydrogen, और जैसे जितने भी आप एसिड पढ़ते आ रहे हो उसके जितने साथ रिएक्शन होते हैं उसी तरीके का रिएक्शन होगा, सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन। लेकिन याद रखना HNO3 dilute होना चाहिए, वन से टू परसेंट कंसंट्रेशन का ही होना चाहिए। Test for H N O three बहुत पूछता है कि आप कैसे पहचानोगे एच एन ओ थ्री है, क्योंकि जब भी एच एन ओ थ्री बनती है तो अगर वो डिकम्पोज होती है, ज़्यादातर डिकम्पोज हो ही जाती है, हीट इतनी प्रोवाइड करते हैं हर रिएक्शन में कि वो डिकम्पोज हो जाती है, तो N O two plus H two O plus O two देता है। एन ओ टू का रेडिश ब्राउन फ्यूम्स दिखते हैं हमें, तो हम पहचान जाते हैं कि एच एन ओ थ्री है। तो याद रखना N O two reddish brown fumes होते हैं। कभी भी आपसे ऑब्जर्वेशन पूछे किसी भी रिएक्शन में, अगर उसमें एन ओ टू निकल रही है तो आप कहोगे reddish brown fumes, a gas is released, a reddish brown gas is released, आप इस, इस तरीके से कहोगे। सेकंड जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वो होता है brown ring test. Brown ring test में हम लोग एसिडिफाइड F E S O four लेते हैं, यानी H two S O four और F E S O four को रिएक्ट कराते हैं एच एन ओ थ्री के साथ। थोड़ी देर बाद जब इसको हम कूल करते हैं तो हमें देखने को मिलती है एक ब्राउन रिंग बीच में। इस ब्राउन रिंग का नाम होता है F E S O four dot N O, nitroso ferrous sulphate. Nitroso ferrous sulphate, N O मतलब नाइट्रोसो और F E S O four मतलब फेरस सल्फेट, तो नाइट्रोसो फेरस सल्फेट। आपको सिर्फ नाम याद रखना है, रिएक्शन एग्जामिनेशन में नहीं पूछता है ज़्यादातर। और कोई इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, which, which acid can be tested for brown ring test, ऐसा कौन सा एसिड है जो ब्राउन रिंग टेस्ट से पहचाना जाता है, आइडेंटिफाई होता है, तो आप कहोगे एच एन ओ थ्री। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, F E S O four dot N O brown ring test का जो यहाँ पे ब्राउन रिंग बनती है उसको हम नाइट्रोसोफेरस सल्फेट कहते हैं, और नाइट्रोसोफेरस सल्फेट का फॉर्मूला होता है F E S O four dot N O. हमने लेबोरेटरी प्रिपरेशन पढ़ ली थी, अब हम बात करते हैं इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन के बारे में। बहुत आसान है, ये समझो कि ये सबसे आसान प्रोसेस है ऑस्टवाल्ड प्रोसेस। ऑस्टवाल्ड प्रोसेस में सबसे पहला स्टेप वन होता है ऑक्सीडेशन ऑफ अमोनिया। ये आप अमोनिया के चैप्टर में रिएक्शन पढ़कर आ रहे होगे। ऑक्सीडेशन ऑफ अमोनिया में हम लोग एन एच थ्री और ड्राई एयर को वन रेशियो टेन के वॉल्यूम में रिएक्ट कराते हैं। ड्राई एयर में क्या प्रेजेंट होता है? ऑक्सीजन। इसी वजह से हम लोग ड्राई एयर का यूज़ करते हैं। ऑक्सीडेशन मतलब एन एच थ्री को ऑक्सीडाइज करना है, ऑक्सीजन उससे जोड़ना है। तो N H three plus O two और इसको हम लोग प्लैटिनम और 800 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे रिएक्ट कराते हैं। प्लैटिनम इसका कैटलिस्ट होता है और 800 डिग्री टेम्परेचर पे रिएक्ट कराते हैं। एनओ बनता है H two O plus heat. ये आपको याद करना होगा और मैं इससे कहूँगा कि इसकी जो बैलेंसिंग है उसको भी आप याद कर लो। Four five four six, four five six, four five four six, four five four six, इस तरीके से आप याद रखो। तो जब भी एन एच थ्री रिएक्ट करेगा ओ टू के साथ, प्लैटिनम कैटलिस्ट होगा और 800 डिग्री टेम्परेचर होगा, तो four N O plus six H two O plus heat निकलेगी। हमें एच एन ओ थ्री बनाना है, हमने एन ओ बना लिया है। इसके बाद स्टेप टू में हम लोग ऑक्सीडेशन ऑफ एन ओ करेंगे। एच एन ओ थ्री के लिए अभी हमने एन ओ बना लिया है, अब हमें एन ओ टू बनाना है। बाद में फिर हम उसको हाइड्रोजन से रिएक्ट करा के एच टू ओ के साथ रिएक्ट करा के एच एन ओ थ्री कर देंगे। सबसे पहला इसके बाद जो सेकंड प्रोसेस होता है वो होता है ऑक्सीडेशन ऑफ एन ओ। यहाँ पे हम लोग एन ओ को ओ टू के साथ रिएक्ट कराते हैं।
और हम लोग NO2 बना लेते हैं। ये चीज़ आपको याद करनी होगी। Step one catalytic oxidation of ammonia, step two oxidation of ammonia और 50 डिग्री सेल्सियस पे होता है ये काम। और स्टेप थ्री होता है एब्जॉर्प्शन ऑफ NO2। जो हमने NO2 बनाई उसको हम लोग NO2 को H2O के साथ और O2 के साथ रिएक्ट करा के फोर एच एन ओ थ्री बना लेते हैं। एक क्वेश्चन एग्जाम में बहुत आता है, वाई एयर मोर, यानी हमने वन रेशियो टेन क्यों लिया था? तो मेन रीजन ये है क्योंकि हमें ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए, एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन हमें चाहिए होता है, इसी वजह से हम लोग ज़्यादा ऑक्सीजन लेते हैं। इसके बाद एक छोटा सा आता है portion use of H N O three. तो इसका मेन यूज रहता है एक्वारिजिया बनाने में, टू डिजॉल्व नोबल मैटर्स। जो सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनियम रहते हैं वो किसी एसिड में डिजॉल्व नहीं होते, किसी भी एसिड में डिजॉल्व नहीं होते। जो एच टू एस ओ फोर है उसमें तक डिजॉल्व नहीं होते, जो किंग ऑफ एसिड माना जाता है। तो एक हम लोग एक्वारिजिया बनाते हैं। एक्वारिजिया क्या होता है? वन रेशियो थ्री के वॉल्यूम में एच एन ओ थ्री और एच सी एल का हम लोग रिएक्शन कराते हैं और N O C L, nitrosyl chloride और two chlorine plus two H two O बनते हैं। ये जो टू क्लोरीन है इसको हम लोग नेसेंट क्लोरीन कहते हैं। ये जो नेसेंट क्लोरीन इस पूरे फॉर्म जो अपना ये सोल्यूशन है एक्वारिजिया का, N O C L, nitrosyl chloride का जो सोल्यूशन है और वाटर का जो सोल्यूशन है, इसमें जो टू क्लोरीन रिएक्ट होते हैं, जो टू क्लोरीन यहाँ पे होते हैं, ये हाईली रिएक्टिव होते हैं, बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं और ये प्लेटिनम और गोल्ड के साथ रिएक्ट करके उसको सॉल्युबल बना देते हैं। ठीक है, समझ रहे हो? इतने ज़्यादा ही हाईली रिएक्टिव है, लोग प्लेटिनम को अपने अंदर पूरा डिजॉल्व कर लेते हैं, उसके अंदर जितने बॉन्ड्स है उसको तोड़ के डिजॉल्व कर लेते हैं। और ऐसे ही ये ए यू के साथ भी कर लेते हैं। तो आपको एग्जाम में ये रिएक्शन लिखने को नहीं आती, आपसे सिर्फ पूछा जाएगा कि एक्वारिजिया में एच एन ओ थ्री और एच सी एल का रेशियो कितना है, तो आप कहोगे वन रेशियो थ्री, और कौन सा क्लोरीन बनता है उसके अंदर, तो नेसेंट क्लोरीन। ठीक है, और नाइट्रोसिल क्लोराइड, ये ध्यान रखना है एन ओ सी एल। तो इसी के साथ हमारा एच एन ओ थ्री का पूरा चैप्टर यहीं खत्म होता है। इस चैप्टर में कुछ इतना ही है, मैंने 15 मिनट से लेस में आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट करा दिया है। अभी आगे मैं एच टू एस ओ फोर को भी अपलोड कर रहा हूँ, तो उसके लिए वेट करना। Thank you so much for watching.